Hello student, welcome to our class. हम F Y B com first semester कर रहे हैं, जिसके अंदर हमने आज न्यू टॉपिक स्टार्ट करना है, Accounting for Hire Purchase. ये आज Introduction पार्ट कर रहे हैं हम लोग। Accounting for Hire Purchase यानी Hire Purchase वाला सम करना है आपको। इसके अंदर टॉपिक लिया है हमने ये Hire Purchase का। इसके पहले हमने Departmental Account, Inventory Valuation, Capital and Revenue Expenditure, ये तीनों टॉपिक FYBCom के हमने कवर अप किए। यहाँ ऊपर आई बटन आएगा, वहां से भी आप चेक करें। नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो के लिंक दिए गए, वहां पे भी आप चेक करें तो आपका FYBCom का फर्स्ट सेमेस्टर के आपके पूरे चारों टॉपिक आपको मिल जाएंगे। एंड बच्चों, Hire Purchase का जो Introduction वीडियो आज हम बना रहे हैं, तो इसको प्लीज बच्चों एंड तक देखना। तो इसके अंदर बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, वो सब आपको जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि इसके अंदर कैलकुलेशन वगैरह बहुत है, जर्नल एंट्री पास करनी है, कैलकुलेशन करना है, तो इसके लिए आपको वीडियो पूरा एंड तक देखना है विदाउट स्किप करके। सो होप सो आप पूरा एंड तक देखेंगे वीडियो और आपको फिर ये टॉपिक एकदम क्लियरली समझ में आएगा। बहुत आसान है, हाँ थोड़ा कैलकुलेशन पार्ट इसके अंदर ज्यादा है तो उसको समझना। तो पहले चलते हैं मीनिंग की तरफ Hire Purchase के। तो बच्चों Hire Purchase, Hire Purchase का मतलब ये बता रहा है कि आप कोई भी एक पर्टिकुलर गुड्स खरीदते हो वो और वो एक साथ उसका आप पेमेंट नहीं करते हो, आप उसको इंस्टॉलमेंट में पेमेंट करते हो। तो उसका सिंपल वे में आपको मीनिंग बता रहा हूँ कि Hire Purchase यानी कोई भी हम प्रोडक्ट खरीदते हैं, ईएमआई बेसिस पे खरीदते हैं, इंस्टॉलमेंट बेसिस पे खरीदते हैं, तो उस चीज के परचेज करने को हम Hire Purchase कहते हैं। तो इसी के बारे में पूरा डिटेल है, तो इसको ध्यान से समझने की कोशिश करो। इसको हम बोलते हैं फुल कैश प्राइस मेथड या क्रेडिट परचेज या सेल्स मेथड। तो इसके अंडर में आपको कैसा कैलकुलेशन करना है, क्या करना है, उसको समझना है। तो पहला मीनिंग समझ ले, the buyer pay for goods in periodical instalment. तो जो बायर है गुड्स परचेज करता है तो वो एक साथ पूरा पेमेंट नहीं करता, उसको इंस्टॉलमेंट करता है। यानी हर महीने, जैसे दस हजार का गुड्स है तो हर महीने बोलेगा दो दो हजार में भरूंगा, तो उसे बोलते हैं periodical instalment. Buyer became the owner only after the final instalment. और उस पर्टिकुलर गुड्स का बायर पूरा मुकम्मल तौर पे ओनर कब बनेगा, जब वो फाइनल इंस्टॉलमेंट आके भर देगा, है ना। मैंने अभी आपको बताया था कि भाई दस हजार का गुड्स है, मगर वो हर महीने कितना भरेगा, दो दो हजार। मगर जब उसका पांचवा महीना आएगा, जब वो पांचवें महीने में दो हजार भरेगा तो टोटल तब जाके दस हजार बना। तो यानी फाइनल इंस्टॉलमेंट इसका पांचवें साल में बन रहा है, तो पांचवें साल में जाके एक्चुअल ओनर तब ये बनेगा, तब तक ये ओनर नहीं है, ओनर तो दुकानदार ही रहेगा।
Buyer get the possession of the goods immediately and can start using it. ठीक है, गुड्स का ओनर तो नहीं बना वो, मगर क्या है, गुड्स जिस दिन हमने परचेज किया, भले डाउन पेमेंट करके थोड़ा सा पैसा देके हमने गुड्स खरीद लिया, इंस्टॉलमेंट तय की, बात अच्छी बात है, मगर गुड्स तो हमारे अंडर में आ गया, कस्टमर के अंडर में गुड्स आ गया है, तो अब कस्टमर उसको इस्तेमाल तो करेगा ना। ऐसा तो नहीं है कि भाई इंस्टॉलमेंट पूरा होने के बाद ही मैं इसको यूज करूंगा, ऐसा तो नहीं होता है। जिस दिन खरीदा उसी दिन आप इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। जैसे बच्चे लोग हैं, बाइक वगैरह हम लोग दिलाते हैं बच्चे लोग को इंस्टॉलमेंट वगैरह पे, तो बच्चे क्या वेट करेंगे बाइक चलाने का कि भाई पूरा इंस्टॉलमेंट क्लियर होगा फिर हम बाइक चलाएंगे, ऐसा नहीं है। जिस दिन आपको बाइक मिल गई डाउन पेमेंट करके, तो उसी दिन से आप उसको यूज करना शुरू करते हो। इसके बाद buyer has to pay the interest in addition to the purchase price on the outstanding amount. तो यहाँ दुकानदार क्या बोलता है बायर को कि भाई ठीक है आप लेके जाओ इंस्टॉलमेंट में, मगर आपका जो एक्चुअल प्राइस होता है उस प्राइस में से आपको थोड़ा सा इंटरेस्ट ऐड करके दुकानदार को पैसा देना होता है। तो और जो इंटरेस्ट लगता है बच्चों, हमेशा याद रखो आउटस्टैंडिंग अमाउंट पे इंटरेस्ट लगता है, क्योंकि आपका जैसा दस हजार का गुड्स है तो आपने डाउन पेमेंट सपोज दो हजार कर दिया, तो अब बचा कितना बच्चों आठ हजार, तो आठ हजार पे ब्याज लगेगा। फिर सेकेंड ईयर में आपने और दो हजार भर दिया, तो अब बैलेंस कितना बचा छह हजार, तो छह हजार पे ब्याज लगेगा। तो इंटरेस्ट का फंडा याद रखिए, आउटस्टैंडिंग अमाउंट पे हमको इंटरेस्ट कैलकुलेट करना है। If the buyer fail to pay any instalment the seller can take away the goods. तो यहाँ पे बच्चों अगर आपने कोई भी इंस्टॉलमेंट नहीं भरा गुड्स का, जो भी आपने गुड्स परचेज किया है, तो इंस्टॉलमेंट अगर आप नहीं भर पाते हो तो सेलर जो दुकानदार है क्या करेगा, वो गुड्स आपके पास से रिटर्न ले लेगा। तो ये छोटी सी Introduction था इसका। इसके अंदर बच्चों दो बंदे हैं, एक होता है जो कस्टमर होता है और एक होता है दुकानदार। तो इसको कहा क्या जाता है इस Hire Purchase topic के अंदर, a buyer who purchase and goods under hire purchase system, तो उसे हम कहते हैं हायर परचेसर या परचेसर बोलते हैं। और जो सेलर होता है, दुकानदार होता है, उसे हम क्या बोलेंगे, वेंडर। तो ये दो चीज याद रखिए, परचेसर और वेंडर। परचेसर यानी कस्टमर, वेंडर यानी दुकानदार, क्योंकि पूरे टॉपिक में हम ये दो ही वर्ड यूज करेंगे, परचेसर और वेंडर। ठीक है, आगे चलते हैं। Hire Purchase एग्रीमेंट, जो एग्रीमेंट बनता है तो उस एग्रीमेंट में क्या-क्या लिखा होता है, और हमारे सम में भी ये एग्रीमेंट वाले जो डिटेल है वो बहुत जरूरी है, इसी के बेस पे पूरा सम होगा हमारा। तो पहली चीज लिखी होती है उसके अंदर cash price, full price of goods without interest. तो विदाउट ब्याज जो कैश प्राइस है वो लिखा जाता है। जैसे मैंने कहा था आपको दस हजार का गुड्स खरीदा आपने, तो दस हजार आपका कैश प्राइस है। हाँ, उसके बाद एक्स्ट्रा जो ब्याज व्याज लगा, एक हजार, दो हजार, तीन हजार, जो भी ब्याज लगा वो अलग चीज है। तो हमें फिलहाल कैश प्राइस में ब्याज नहीं बताना है, हमें सिर्फ कैश प्राइस ही बताना है, कॉस्ट प्राइस, ओरिजिनल प्राइस, फिर होता है इंटरेस्ट, ये बहुत जरूरी है इसके अंदर। तो इंटरेस्ट का डिटेल क्या होता है, rate of interest charge on the balance amount, ठीक है। हमेशा बोल रहा हूँ इस टॉपिक में याद रखें, इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे मगर किस पे करेंगे, बैलेंस के ऊपर, जो बचा हुआ पैसा उसके ऊपर। फिर इसके अंदर लिखा होता है Hire Purchase प्राइस, यानी टोटल प्राइस बताया जाता है इसके अंदर, कैश प्राइस प्लस इंटरेस्ट, है ना। कैश प्राइस जो मैंने बताया आपको दस हजार, और सपोज ब्याज लगा उस दस हजार के ऊपर टोटल दो हजार, तो आपको यहाँ बताना है बारह हजार, ठीक है। और ये भी बहुत जरूरी है, कैलकुलेशन में आता है Hire Purchase price, H P P price बोलते हैं इसे हम लोग। तो ये फॉर्मूला एक तरह का कैश प्राइस प्लस इंटरेस्ट। अगला एग्रीमेंट में होता है डाउन पेमेंट, कि बंदा जिस दिन गुड्स खरीद रहा है उसी दिन कुछ पेमेंट करता है, उसे हम कहते हैं down payment. Initial amount paid by the buyer at the time of signing the agreement. Initial यानी शुरुआत में उसी दिन आपने पेमेंट किया तो उस पेमेंट को हम क्या कहेंगे, डाउन पेमेंट। फिर अगला होता है instalment, total instalment in which the balance amount is payable. Total instalment जैसा अभी बताया था मैंने आपको, पांच इंस्टॉलमेंट किया आपने दो दो हजार का, तो वो हो गया टोटल इंस्टॉलमेंट। और each instalment contain part amount of cash price plus interest. और हर इंस्टॉलमेंट यानी थोड़ा थोड़ा होता है, जैसे मैंने हर, जैसे मैंने कहा था कि भाई हर साल दो दो हजार रुपया भरना है, तो दो हजार खाली दो हजार नहीं भरना, दो हजार के साथ इंटरेस्ट ऐड करके देना आपको, तो उसे हम कहते हैं कैश प्राइस प्लस इंटरेस्ट। तो ये पांच चीजें होती हैं, इनके बेस पे सम होता है। एक चीज और है डेप्रीशिएशन। डेप्रीशिएशन एग्रीमेंट में लिखा नहीं जाता है क्योंकि ये एग्रीमेंट वेंडर बनाता है, दुकानदार बनाता है, तो वो डेप्रीशिएशन दुकानदार को क्या लेना देना, डेप्रीशिएशन तो वो कैलकुलेट करे जो उसका इस्तेमाल करा, जो उसका ओनर है। तो कस्टमर ओनर रहता है, तो डेप्रीशिएशन का जो हिस्सा होता है वो कस्टमर के बिहाफ पे आपको कैलकुलेट करना होता है, ठीक है। वो एक चीज खाली आपको याद ध्यान ही करा रहा हूँ कि वो भी कैलकुलेशन में आता है, मगर एग्रीमेंट में लिखा नहीं जाता। एग्रीमेंट में सिर्फ पांच चीजें हैं, डेप्रीशिएशन मगर याद रखना वो भी हमें कैलकुलेशन करना है, as per sum point of view बता रहा हूं मैं आपको। फिर आगे चलते हैं, ये वर्किंग नोट के बेस पे हम पूरा सम करने वाले हैं। कैलकुलेशन हमारा पूरा इसी के ऊपर होगा। जब आपको सम करेंगे आप या जर्नल एंट्री बनाएंगे या आप लेजर बनाएंगे, तो ये वर्किंग नोट बहुत जरूरी है, तो इसको अच्छी तरह से याद करना है आपको, क्योंकि हर सम में मैं ये वर्किंग नोट बनाऊंगा, फिर इसी के बेस पे जर्नल एंट्री, इसी के बेस पे लेजर बनेगा। तो वर्किंग नोट याद रखें, पर्टिकुलर डेट कॉलम और रुपीज कॉलम। डेट कॉलम बहुत जरूरी है कि कौन से एसेट्स कौन से तारीख को आ रहा है, इंटरेस्ट कब आ रहा है, ब्याज कब आ रहा है, इंस्टॉलमेंट कब भर रहे हो, तो ये बहुत जरूरी है, ठीक है। हम शुरू करते हैं इसको हमेशा कैश प्राइस से, जो इनिशियल अमाउंट होता है, जब जिस दिन आप गुड्स खरीदने जाते हो दुकान पे, तो दुकानदार बोलता है भाई ये पचास हजार की टीवी है, तो वो कैश प्राइस हो गया, फिर उस पर ब्याज लगेगा एंड ऑल दैट थिंग। तो अब शुरू करेंगे कैश प्राइस, डेट डालेंगे, अमाउंट डालेंगे। फिर इसके अंदर आप सबसे पहले उसी दिन क्या करते हैं, डाउन पेमेंट पेड करते हो दुकानदार को, तो डाउन पेमेंट हमेशा इससे क्या होगा, लेस होगा, इसका भी डेट डाले, अमाउंट डाले, फिर बैलेंस आता है आपको माइनस करने के बाद।
फिर बैलेंस आ चुका है तो बैलेंस के ऊपर फिर आप क्या करते हो, इंटरेस्ट कैलकुलेट करते हो, ऐड करोगे। फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट ऐड करना है, फिर और एक बैलेंस आएगा आपका। अब इस तो एक्चुअल बैलेंस का जो है अभी पहले साल का बैलेंस बता रहा है ब्याज वगैरह मिला के, तो अब आप करोगे फर्स्ट इंस्टॉलमेंट पेड करोगे। पेड यानी क्या करोगे आप, लेस करोगे, फिर एक बैलेंस आएगा। तो ये आपका पहला साल मुकम्मल हुआ। अब सेम प्रोसीजर इंटरेस्ट और इंस्टॉलमेंट का सेम प्रोसीजर आप second year, third year, fourth year सब में आपको ईयर बताया जाएगा कि भाई तीन साल के लिए बनाना है, चार साल के लिए बनाना है, पांच साल के लिए बनाना, तो आपको डिटेल दिया रहेगा। तो उसी हिसाब से अब रिपीट करेंगे ये कैलकुलेशन। तो यहां तक का जो है हमारा मेन कैलकुलेशन है फर्स्ट ईयर का। अब जब सेकेंड ईयर में आप जाओगे तो सेकेंड ईयर में आप सिर्फ इंटरेस्ट और इंस्टॉलमेंट, थर्ड ईयर में जाओगे सिर्फ इंटरेस्ट और सिर्फ इंस्टॉलमेंट। तो एक बार रफ में बता दूं मैं आपको। तो फिर सेकेंड ईयर का इंटरेस्ट ऐड करें, बैलेंस निकाले, सेकेंड इंस्टॉलमेंट पेड कर दें, फिर बैलेंस निकाले, ये आपका सेकेंड ईयर मुकम्मल हुआ। इसी तरह से थर्ड ईयर में हो तो थर्ड ईयर में वही करें, इंटरेस्ट ऐड करें, बैलेंस निकाले और फिर इंस्टॉलमेंट पेड करें। और फिर अगर आपका थर्ड ईयर तक का क्वेश्चन है तो आपका जो थर्ड ईयर के बाद जो बैलेंस होगा बच्चों, वो बैलेंस हमेशा नील होना चाहिए, जीरो आना चाहिए। तो आपका फिर यहाँ पे Hire Purchase सिस्टम का वर्किंग नोट मुकम्मल हुआ। तो ये बैलेंस कंपलसरी है, नील होना चाहिए, क्योंकि जब आखिरी साल का इंस्टॉलमेंट भरा जाता है यानी अब कोई भी पैसा बाकी नहीं रहता है। तो ये चीज को आपको जहन में रखना है कि बैलेंस हमेशा लास्ट वाला जो बैलेंस होगा वो नील होगा। हाँ, अगर सपोज ये चार साल का होता तो चार साल के कैलकुलेशन के बाद बैलेंस नील होता। तो एनी how last year के बाद जो बैलेंस है वो हमेशा क्या होना चाहिए, नील। ठीक है, अब ये वर्किंग नोट को और अच्छी तरह से समझाने के लिए मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल बता दूं। तो बच्चों यहाँ एग्जाम्पल लिया हमने, कैश प्राइस लिया ऑन Hire Purchase जो कि डेट है वन वन टू थाउजेंड फाइव और इसका कैश प्राइस दिया हुआ है थर्टी सेवन टू फिफ्टी और ये आपका मेन प्राइस है। फिर है डाउन पेमेंट जो कि दस हज़ार का है। डाउन पेमेंट का डेट है one one zero five. Down payment का डेट अगर नहीं भी दिया है बच्चों तो याद रखें जो कैश प्राइस का डेट है वही डेट आपको डाउन पेमेंट के लिए फॉलो करना है। फिर आता है आपका इंस्टॉलमेंट दस हज़ार होने का है कि हर साल यानी तीन साल तक हर साल दस दस हज़ार भरना है। और जो इंस्टॉलमेंट का डेट है वो है थर्टी फर्स्ट दिसंबर ईच ईयर, यानी हर साल दो हज़ार पाँच से शुरू हुआ तो पहला इंस्टॉलमेंट थर्टी फर्स्ट दिसंबर दो हज़ार पाँच, दूसरा इंस्टॉलमेंट थर्टी फर्स्ट दिसंबर दो हज़ार छः और तीसरा इंस्टॉलमेंट थर्टी फर्स्ट दिसंबर दो हज़ार सात। तीन साल तक भरना है। और इसके बाद फिर आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया फाइव परसेंट, ये हमेशा बैलेंस में निकाला जाएगा। तो बच्चों सबसे पहले कैश प्राइस स्टार्ट करते हैं। कैश प्राइस के डेट के साथ शुरू करेंगे वन वन जीरो फाइव और अमाउंट लिखेंगे थर्टी सेवन टू फिफ्टी यहाँ पे।
कैश प्राइस के बाद डाउन पेमेंट दिया हुआ है, डाउन पेमेंट दस हजार है, डाउन पेमेंट का डेट वन वन जीरो फाइव दस हजार। फिर से बोल रहा हूँ, डाउन पेमेंट का डेट नहीं दिया है तो आपको कैश प्राइस वाला ही डेट लिखना है। फिर आप दोनों को माइनस कर लेते हो तो आपका बैलेंस आता है ट्वेंटी सेवन टू फिफ्टी। तो ये अमाउंट ट्वेंटी सेवन टू फिफ्टी ये पहले साल का आउटस्टैंडिंग अमाउंट है, तो आउटस्टैंडिंग अमाउंट पे ही आपको फिर क्या करना है, ब्याज कैलकुलेट करना है, कितना परसेंट, फाइव परसेंट। तो ट्वेंटी सेवन टू फिफ्टी पे फाइव परसेंट आता है आपका वन थ्री सिक्स थ्री। और ब्याज मैंने कहा था लास्ट डेट पे हमेशा निकालना इन थर्टी फर्स्ट दिसंबर दो हज़ार पाँच, इसको ऐड करना है आपको ट्वेंटी एट सिक्स वन थ्री। अब पहले साल का इंस्टॉलमेंट क्या बोला उसने, हर साल दस हजार भरना है लास्ट डेट पे, यानी थर्टी फर्स्ट दिसंबर दो हज़ार पाँच पे दस हजार। इंस्टॉलमेंट देने के बाद आपका फर्स्ट ईयर का जो बैलेंस बचता है अठारह हजार छह सौ तेरह। अब सेम प्रोसीजर फॉलो करेंगे सेकेंड ईयर के लिए, पहले ब्याज निकालेंगे कितना परसेंट, फाइव परसेंट। अब इस अठारह हजार पे, क्योंकि आउटस्टैंडिंग अमाउंट अब अठारह हजार छह सौ तेरह है, तो अठारह हजार छह सौ तेरह पे आप फाइव परसेंट निकालें तो, और वो भी लास्ट डेट पे। अब बच्चों सेकेंड ईयर में जा रहे हैं तो सेकेंड ईयर का डेट क्या होगा, थर्टी फर्स्ट दिसंबर दो हजार छह, और अठारह हजार छह सौ तेरह का फाइव परसेंट नाइन थर्टी वन। अब इसको प्लस करना है, प्लस कर लेते हैं उन्नीस हजार पाँच सौ चौवालीस। सेकेंड ईयर का इंस्टॉलमेंट भी भर दें, सेकेंड ईयर का इंस्टॉलमेंट, थर्ड ईयर का इंस्टॉलमेंट, फर्स्ट ईयर का इंस्टॉलमेंट फिक्स है, यानी वो दस हजार है। लास्ट डेट यानी सेकेंड ईयर का लास्ट डेट थर्टी फर्स्ट दिसंबर दो हजार छः, दस हजार पेड कर दे तो अब बैलेंस कितना बचा, नाइन फाइव फोर फोर। तो अब जा रहे हैं हम लोग थर्ड ईयर में, थर्ड ईयर का इंटरेस्ट निकालना है आपको। सबसे पहले इंटरेस्ट का डेट थर्टी फर्स्ट दिसंबर दो हजार सात, नाइन फाइव फोर फोर पे अगर ब्याज निकालते हैं तो ये आता है फोर हंड्रेड एंड सेवेंटी सेवन। अब इसको मैंने यहाँ लिखा, डायरेक्ट यहाँ नहीं लिखा, इसकी एक वजह है, तो वजह समझना है। और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है ये कैलकुलेशन का यहाँ पे, क्योंकि अब हम लोग लास्ट ईयर में, और लास्ट ईयर में बच्चों बैलेंस हमेशा क्या आना चाहिए, नील। और लास्ट ईयर का इंस्टॉलमेंट कितना बोला था, दस हजार। तो लास्ट ईयर का जो इंस्टॉलमेंट है दस हजार, इस बैलेंस से माइनस करेंगे दस हजार तो नील होगा। तो बच्चों बैलेंस भी कितना होना चाहिए, दस हजार होना चाहिए, तभी आंसर नील आने वाला है। अगर बच्चों ये फोर सेवेंटी सेवन में इसमें ऐड करता हूं तो ये आएगा आपका टेन थाउजेंड एंड ट्वेंटी वन, यानी दस हजार इक्कीस रुपये आएगा। तो अगर वो, अ, फोर सेवेंटी सेवन इसमें ऐड करूं तो आपका ये जो बैलेंस है ये बैलेंस होगा दस हजार इक्कीस रुपया, और इंस्टॉलमेंट तो फिक्स है दस हजार, यानी बैलेंस वापस से ट्वेंटी वन रुपीज का बैलेंस बचने वाला है। तो ये क्या हो जाएगा, गलत। तो इस वजह से ये जो आखिरी साल का इंटरेस्ट होता है इसे आपको थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ता है। तो आखिरी साल का इंटरेस्ट आप फोर सेवेंटी सेवन नहीं लिख सकते, तो क्या करना है आपको, इस दस हजार को नाइन फाइव फोर फोर से डायरेक्ट माइनस कर दो। तो जब आप इसको माइनस करेंगे तो आपका इंटरेस्ट फिगर आता है फोर फाइव सिक्स।
ठीक है। तो इसलिए स्टार मार्किंग क्या है याद रखिए, क्योंकि ये एडजस्टेड अमाउंट है लास्ट ईयर का। ये एडजस्टमेंट क्यों कर रहे हैं? ताकि आपका बैलेंस जो आखिरी नील आवे। तो इस तरह के कैलकुलेशन में आप हमेशा लास्ट ईयर का इंटरेस्ट जो है ना उसको ध्यान देना आपको, ये इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। तो होप सो ये वर्किंग नोट समझ में आ रहेगा। हर समय ये वर्किंग नोट मैं करूंगा और इसी के बेस पे हम जर्नल और लेजर करेंगे। तो ये वर्किंग नोट इसको जहन में रखें, याद रखें, खाली पहला साल तक याद रखें, बाकी याद रहेगा। Cash price less down payment, फिर बैलेंस एड इंटरेस्ट, फिर बैलेंस लेस इंस्टॉलमेंट, फिर बैलेंस। पहला साल मुकम्मल हुआ। और जैसे पहला साल, फिर सेकेंड ईयर, फिर थर्ड ईयर, तो लेजर या जर्नल होगा उसी तरह से वो भी बनेगा, पहले साल का, दूसरे साल का, तीसरे साल का। तो बच्चों यहाँ पे आपको सिर्फ हमने इंटरेस्ट और इंस्टॉलमेंट का कैलकुलेशन बताया। पहले साल में और एक चीज है, मैंने क्या बोला था, डेप्रीशिएशन, वो भी आने वाली है। तो डेप्रीशिएशन का भी वर्किंग नोट आपको आना जरूरी है। तो अब आपको मैं डेप्रीशिएशन का वर्किंग नोट बना दूं, उसको भी ध्यान देना जरा। तो वर्किंग नोट या कैलकुलेशन फॉर डेप्रीशिएशन, और बच्चों आपको तो मालूम है डेप्रीशिएशन दो तरह के होते हैं। There are two type, two method of depreciation. पहला मेथड है डब्ल्यू डी वी मेथड या रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड या डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड। इनको शॉर्टकट भी याद रखें, कभी-कभी क्वेश्चन में बोलता है कि भाई provide depreciation under W D V, provide depreciation under R B M, provide depreciation under D B M. तो ये फर्स्ट एक ही मेथड है, तीनों के नाम अलग अलग है मगर मेथड एक ही है। फिर जो सेकेंड मेथड है वो है fixed instalment method, straight line method, original cost method. इनके भी शॉर्टकट याद रखें, एफ आई एम, एस एल एम और ओ सी एम। तो दोनों का कैलकुलेशन तो आपको पता ही है, मैं आपको रफ में आइडिया बता दूं पहले डब्ल्यू डी वी किस तरह कैलकुलेट किया जाता है। देखो यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल लिया है, ये वर्किंग नोट अब भी हम हर सब में बनाएंगे फॉर कैलकुलेशन ऑफ डेप्रीशिएशन। अगर तीन साल का इंस्टॉलमेंट है तो डेप्रीशिएशन भी तीन साल का आएगा। जैसे दो हज़ार पाँच से शुरू हुआ था तो कॉस्ट प्राइस ले लिया, जैसे यहाँ पे मैंने लिया चालीस हजार, तो चालीस हजार पे रेट ऑफ डेप्रीशिएशन टेन परसेंट, और डेप्रीशिएशन हमेशा आएगा लास्ट डेट पे thirty first December every year. तो चालीस हजार का टेन परसेंट आया चार हजार माइनस के थर्टी सिक्स थाउजेंड, तो ये फर्स्ट ईयर का क्लोजिंग बना। फर्स्ट ईयर का क्लोजिंग, सेकंड ईयर का क्या जाएगा बच्चों, ओपनिंग। अब सेकंड ईयर में आ गए तो सेकंड ईयर में फिर डेप्रीशिएशन निकाले टेन परसेंट, थर्टी सिक्स थाउजेंड का एक जीरो छुपा दे यानी तीन हजार छह सौ, फिर बैलेंस है थर्टी टू फोर हंड्रेड। तो सेकंड ईयर का क्लोजिंग, तो थर्ड ईयर का क्या बन जाएगा बच्चों, ओपनिंग। अब इसमें से फिर से टेन परसेंट एक जीरो छुपा दे यानी थ्री टू फोर जीरो, फिर बैलेंस आया टू नाइन वन सिक्स जीरो। तो बच्चों W D V method, R B M method, diminishing balance method में आप अगर कैलकुलेशन करते हो तो आपका जो डेप्रीशिएशन फिगर है वो हर साल चेंज होगा। It depend on the value of the assets for that particular year. तो चालीस था तो दस चार आया, थर्टी सिक्स था तो थर्टी सिक्स आया, थर्टी टू फोर हंड्रेड आया तो, तो तीन हजार दो सौ चालीस आया। तो ये डब्ल्यू डी वी मेथड है, ठीक है। और अगर आप सेकेंड यानी एफ आई मेथड करते हो तो इसके अंदर भी देखो, अ, कॉस्ट चालीस हजार ही है, मगर पहले साल का डेप्रिसिएशन तो सेम है, थर्टी सिक्स आया सेकेंड ईयर में थर्टी सिक्स गया, मगर सेकेंड ईयर का डेप्रिसिएशन और थर्ड ईयर का डेप्रिसिएशन देखो चार चार हजार ही है।
तो ये फर्क है आपका डेप्रिसिएशन का अंडर डब्ल्यूडीवी और अंडर एफआईएम। डब्ल्यूडीवी रहेगा तो आपको बैलेंस के ऊपर डेप्रिसिएशन निकालना है, और एफआईएम है तो जो पहले साल का डेप्रिसिएशन अमाउंट है वही हर साल आपको लिखते जाना है। स्ट्रेट लाइन मेथड यानी चार चार चार। एफआईएम यानी फिक्स्ड इंस्टॉलमेंट मेथड यानी चार हजार तय हो गया पहले साल का, तो सेकेंड ईयर का भी चार, थर्ड ईयर का भी चार, तो डेप्रिसिएशन फिगर आपका यहाँ पे बदलता नहीं है अंडर एफआईएम मेथड। और डब्ल्यूडीवी मेथड में डेप्रिसिएशन का फिगर हर साल कम होते जाएगा, ठीक है। और एक चीज बच्चों देखो, लास्ट में यहाँ पे लिखा है मैंने रिटर्न डाउन वैल्यू। ये रिटर्न डाउन वैल्यू का मतलब होता है कि ओरिजिनल वैल्यू से आपने डेप्रिसिएशन निकालने के बाद जो आप बैलेंस लाते हो उसे हम डब्ल्यूडीवी कहते हैं। तो कंफ्यूजन मत होना सर आपने दोनों साइड डब्ल्यूडीवी लिखा है। डब्ल्यूडीवी यहाँ लिखने का मकसद ये है कि ये अमाउंट जो आपने लिखा है ये डेप्रिसिएशन होने के बाद का फिगर है, तो इसको और एक चीज कहा जाता है, ये याद रखें। डब्ल्यूडीवी का मतलब ये होता है, यहाँ पे मेथड एक अलग चीज है, मेथड का कैलकुलेशन अलग है, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना, सिंपल वे में याद रखें डब्ल्यूडीवी मेथड होगा तो हर साल डेप्रिसिएशन फिगर कम होते जाएगा और एफआईएम होगा तो हर साल डेप्रिसिएशन फिगर सेम रहेगा। तो ये दो वर्किंग नोट आपको हर सम में करना है। कौन सा? पहले जो इंस्टॉलमेंट इंटरेस्ट का बताया, अब ये डेप्रिसिएशन का, ठीक है। अब आपको बता देता हूं मैं जर्नल एंट्री किस तरह हम बनाएंगे। तो अब चलते हैं जर्नल एंट्री की तरफ। तो जर्नल एंट्री दोनों के बुक में आपको पूछता है, या परचेसर के बुक में या वेंडर के बुक में। तो शॉर्टकट में पी और वी लिखेंगे हम लोग। तो किस तरह से आप जर्नल एंट्री ड्रॉ करेंगे, किस तरह से जर्नल एंट्री आप बाय हार्ट कर सकते हैं, वो भी अभी आपको मैं शॉर्टकट तरीका बता रहा हूँ। तो जर्नल एंट्री भी बहुत आसान है बाय हार्ट करने के लिए। आपने अभी जो वर्किंग नोट बनाया ना, वहां से आपको शुरू करना है। और पहले साल का जो कैलकुलेशन बताया था, देखो ये वर्किंग नोट बताया था आपको मैंने, cash price less down payment, फिर एड इंटरेस्ट, फिर लेस इंस्टॉलमेंट। ये जो लाल है यानी बैलेंस है, इसकी जर्नल एंट्री पास नहीं करनी, बाकी सबकी आपको जर्नल एंट्री पास करनी है। तो पहले कैश प्राइस, तो क्वेश्चन क्या होगा, यानी आप तो यहाँ पे जो पूरा का पूरा एसेट्स है, वेंडर क्या करता है, ट्रांसफर करता है परचेसर के पास। परचेसर यानी कस्टमर, वेंडर यानी दुकानदार। तो बच्चों as a purchaser, as a customer आप हो तो आपको क्या मिल रहा है, पूरा का पूरा गुड्स आ रहा है। तो जैसे आपने कार खरीदा तो कार क्या एसेट्स है, तो एसेट्स अकाउंट डेबिट टू कौन दे रहा है आपको, vendor. Vendor is a giver. Assets real account है, डेबिट व्हाट कम्स इन, और वेंडर कौन है, गिवर, तो क्रेडिट द गिवर। तो जर्नल एंट्री क्या बनी, assets account debit to vendor account. अब यही एंट्री वेंडर के बुक में क्या पास होगी बच्चों, उल्टा हो जाएगा। दुकानदार, अभी आप दुकानदार बन जाओ तो आप क्या कर रहे हो, अपना एसेट्स को, गुड्स को आप सोल्ड कर रहे हो। देखो दुकानदार एसेट्स नहीं बोलेगा, दुकानदार क्या बोलेगा बच्चों, गुड्स बोलेगा, क्योंकि गुड्स का डेफिनेशन आपने इलेवेंथ में पढ़ा था, any article और commodity in which businessman deal is called as goods. तो भले कार हो, भले कुछ भी हो, एसी हो, फ्रिज हो, वेंडर के लिए तो वो गुड्स ही है क्योंकि वो बेच रहा है। तो यहाँ पे हम एसेट्स का इस्तेमाल नहीं करना, आपको यहाँ पे वर्ड इस्तेमाल करना है सेल्स। अच्छा, वेंडर ने क्या किया, परचेसर को गुड्स दिया, तो परचेसर रिसीवर बना, purchaser account debit to sales account. और जो यहाँ पे आप जो अमाउंट लिखोगे दोनों साइड में, वो होगा आपका फुल कैश प्राइस।
ठीक है, जो एक्चुअल प्राइस अभी जो वर्किंग नोट में बताया था जैसे थर्टी सेवन टू फिफ्टी था, तो यहाँ पे आप एंट्री में आप पास करोगे थर्टी सेवन टू फिफ्टी। अब बच्चों वर्किंग नोट से ही जाना, ना जंप करना है ना कुछ करना, जो ऑर्डर है वही ऑर्डर फॉलो करें तो आपको जर्नल एंट्री बाय हार्ट भी हो जाएगी। तो सेकंड यहाँ पे वर्किंग नोट में क्या लिखा है आपने, डाउन पेमेंट, तो यहाँ पे भी लिख लेते down payment paid. Down payment customer paid कर रहा है, किसको पेड कर रहा है बच्चों, वेंडर को पेड कर रहा है। तो यहाँ पे वेंडर रिसीवर बन गया और आपके पास से पैसा गया, तो vendor account debit to bank, और बेसिकली ट्रांजैक्शन चेक में ही होता है तो आपको बैंक लिखना है हर जगह, vendor account debit to bank. तो इसी के एंट्री अपोजिट यहाँ पास कर देंगे, bank account debit to purchaser account, ठीक है, लिख लेता हूँ यहाँ पे। और अमाउंट कौन सा लिखेंगे यहाँ पे, डाउन पेमेंट जो आपने किया था वो अमाउंट आप लिखेंगे। अब बैलेंस नहीं करना है आपको। थर्ड एंट्री क्या बनेगी बच्चों, इंटरेस्ट की। तो इंटरेस्ट यहाँ पे चार्ज होता है, हाँ, पहले पेड नहीं होता है, तो इंटरेस्ट चार्ज या इंटरेस्ट ड्यू बोलेंगे हम लोग, कि आप सिर्फ कैलकुलेट करके बता रहे हो कि भाई फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट इतना है। इंटरेस्ट चार्ज हो रहा है, पेड नहीं हो रहा है, फिर से बोल रहा हूँ, चार्ज में खाली इंफॉर्मेशन दिया जा रहा है कि भाई ये ब्याज बनेगा तो आपको कैसा कैसा पेमेंट करना है वो बात की बात है। तो इंटरेस्ट चार्ज कर रहे हैं तो एज ए कस्टमर हमारे लिए तो नुकसान ही है ना, क्योंकि हम ज्यादा पेमेंट कर रहे हैं। और किसके लिए फायदा ये वेंडर के लिए फायदा है। तो एंट्री क्या बनी, interest account debit to vendor account, हमारे लिए नुकसान है डेबिट, वेंडर के लिए फायदा है यानी credit all income and gain, क्योंकि इंटरेस्ट का नॉमिनल एंट्री है, debit all expense and losses, credit all income and gain. और यही एंट्री अगर वेंडर के बुक में पूछा जाएगा आपको तो उल्टा कर देना, purchaser account debit to interest account. Amount कौन सा डालोगे, जो आपने इंटरेस्ट कैलकुलेट अमाउंट किया था वो इंटरेस्ट अमाउंट डालेंगे आप सिर्फ। इंटरेस्ट के बाद आपका था लेस इंस्टॉलमेंट, यानी पहला इंस्टॉलमेंट आप पेड करते हो। अब यहाँ पे वर्ड आ रहा है पेड, यानी बैंक वर्ड आने वाला है। तो एज ए कस्टमर आपने इंस्टॉलमेंट किसको दिया बच्चों, वेंडर को दिया ना, वेंडर रिसीवर बन गया, vendor account debit to bank account. और वेंडर के बुक में ये एंट्री क्या हो जाएगी बच्चों की, वेंडर को तो पैसा मिल रहा है, कौन दे रहा है पैसा, purchaser, bank account debit to purchaser account. और अमाउंट तो क्या डालना है आपको, जो इंस्टॉलमेंट अमाउंट रहेगा वो डाल देंगे, जो हम वर्किंग नोट में कैलकुलेट करते हैं ना वो अमाउंट आपको यहाँ डालना है। तो इसलिए मैं आपको वर्किंग नोट और जनरल एंट्री साथ में बता रहा हूँ, तो आपको याद रहे कि भाई वर्किंग नोट बहुत जरूरी है, वर्किंग नोट आ गया तो बाकी सब आ जाएगा, जनरल एंट्री भी याद हो जाएगी आपको इंशाल्लाह। इंस्टॉलमेंट के बाद यहाँ पे यानी पहला साल खत्म होता है, फर्स्ट इंस्टॉलमेंट अब पहला साल खत्म होता है, मगर पहले साल में एक चीज और थी डेप्रीशिएशन, जो कि परचेसर के लिए हिसाब से कैलकुलेट करना था, वेंडर को तो जरूरत नहीं है एक डेप्रीशिएशन की, क्योंकि यहाँ से एसेट्स निकल गया, वो अब परचेसर के पास आ चुका है। तो पहले साल का कैलकुलेशन में आपको डेप्रीशिएशन का भी शो करना है सिर्फ और सिर्फ परचेसर के बुक में। तो डेप्रीशिएशन चार्ज कर लेते हैं, और डेप्रीशिएशन चार्ज करते हैं यानी एसेट्स की कीमत कम होती है, अगेन ये नुकसान है, तो depreciation account debit to assets account. यहाँ पे एंट्री पास नहीं करना क्योंकि वेंडर को कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि एसेट उसके दुकान से जा चुका है। अब ये हेडेक किसका है, परचेसर का है, तो यहाँ पे नो एंट्री पास करें।
और डेप्रिसिएशन अमाउंट जो आपने वर्किंग नोट में कैलकुलेट किया था वो अमाउंट आपको यहाँ डालना है, ठीक है। वापस बोल रहा हूँ, वेंडर के बुक में एंट्री पास नहीं करना, ठीक है। अब यहाँ पे एंट्री पूरी मुकम्मल हो गई। एक चीज और करना है आपको पहले साल के लिए, आपके यहाँ पे दो नॉमिनल एंट्री आई थी, एक था इंटरेस्ट और एक था डेप्रीशिएशन। तो बच्चों ये नॉमिनल एंट्री हमेशा याद रखिए, जब भी आप पास करते हैं इसको at the end of the year हमेशा इसको प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करना होता है। और ये जो कैलकुलेशन आपको बता रहा हूँ, ये एंट्री बता रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है। आप F Y B कॉम में हैं, आगे एस वाई में जाएंगे, टी वाई में जाएंगे, कहीं भी जाएंगे, बहुत जगह इंटरेस्ट या डेप्रीशिएशन ऐसी नॉमिनल एंट्री, अ, ईयर वाइज आती है। तो ये एंट्री होने के बाद आपको हमेशा याद रखना है, ये एंट्री के at the end of the year आपको पी एन एल में ट्रांसफर करना है। तो यानी ये क्लोजिंग एंट्री हो गई, क्योंकि बैलेंस शीट वगैरह हम बनाते हैं तो, अ, बैलेंस शीट तो कब बनती है, at the end of the year. तो ये नॉमिनल एंट्री जितनी भी होंगी वो सब की सब at the end of year आपको पी एन एल में ट्रांसफर करना है। तो यहाँ पे मेरे पास दो नॉमिनल एंट्री थी, एक डेप्रीशिएशन था और एक इंटरेस्ट था, तो इनको पी एन एल में ट्रांसफर करेंगे। और बच्चों आपको पता ही होगा डेप्रीशिएशन वगैरह हम लोग प्रॉफिट एंड लॉस में कहाँ लिखते थे, डेबिट साइड है ना, debit all expense and losses, credit all income and gain, यानी पीएनएल अकाउंट डेबिट होता है उसके अंदर। और अगर नहीं समझ में आ रहा तो दूसरा चीज तरीका बता रहा हूँ, देखो इंटरेस्ट और डेप्रीशिएशन यहाँ पे डेबिट है, तो बच्चों अब इसका सेकेंड इफेक्ट पास कर रहे हैं, तो सेकेंड इफेक्ट क्या होता है, हमेशा अपोजिट होता है, यानी इंटरेस्ट और डेप्रीशिएशन आपका क्रेडिट में जाएगा, तो डेबिट में कौन जाएगा, पीएनएल। तो PNL account debit to interest to depreciation. आप कंबाइन एंट्री पास कर सकते हैं, और अगर आपको चाहिए अलग तो आप अलग अलग भी पास करते हैं, जैसे पीएनएल टू इंटरेस्ट छठी एंट्री बनी, फिर आप सातवीं एंट्री बनाए पीएनएल टू डेप्रीशिएशन। तो बाइफिकेट करेंगे तो भी चलेगा, कंबाइन करके करेंगे तो, तो भी चलेगा। तो कंबाइन थोड़ा आसान लग रहा है तो इसलिए हम कंबाइन करते हैं। हाँ, ये क्लोज एंट्री जब वेंडर के बुक में पास करेंगे तो सिर्फ इंटरेस्ट के साथ करेंगे, डेप्रीशिएशन नहीं आएगा, है ना, क्योंकि डेप्रीशिएशन की एंट्री यहाँ पे नो एंट्री पास की, तो सिर्फ यहाँ पे क्या इंटरेस्ट है, तो वो इंटरेस्ट वाली एंट्री पास करते हैं। तो यहाँ पे क्या करना है आपको, इंटरेस्ट टू पीएनएल। वेंडर के फाइनल अकाउंट में इंटरेस्ट इनकम है, इसलिए पीएनएल अकाउंट क्रेडिट हुआ। परचेजर एज ए कस्टमर, इसके लिए इंटरेस्ट क्या था, नुकसान था, इसलिए पीएनएल डेबिट हुआ। तो जनरल एंट्री प्लीज इसको अच्छे तरह से याद कर लें, वह याद करने का तरीका ये वर्किंग नोट से जाए तो याद रहेगा। और पूरे इसके अंदर वापस से बोल रहा हूँ, तीन चीज है हमारी, एक है कैलकुलेशन ऑफ इंस्टॉलमेंट इंटरेस्ट, पहला वर्किंग नोट, दूसरा वर्किंग नोट है डेप्रीशिएशन, और उस वर्किंग नोट के बेस पे आपको ये वाली जर्नल एंट्री करनी है। और जर्नल एंट्री याद करने का तरीका बच्चों देखो इस तरह करना है। तो इस तरह से आपने एक साल की एंट्री पूरी मुकम्मल की, और अगर आपको सम दो साल का है, तीन साल का है, चार साल का है, तो फिर ये सारी एंट्री फिर से आप रिपीट करेंगे, मगर कहां से, इंटरेस्ट ड्यू से।
ठीक है। तो आप जब सेकेंड ईयर की जर्नल एंट्री आप पास करोगे तो यानी इंटरेस्ट ड्यू से स्टार्ट करोगे, तो सेकेंड ईयर में कितने एंट्री आएंगी बच्चों, एक दो तीन चार, क्योंकि मैंने वर्किंग नोट आपको कितने साल का बताया बच्चों, तीन साल का। तो इसी तरह से जर्नल एंट्री भी आपको फिर तीन साल के लिए पास करनी पड़ेगी। तो सेकेंड ईयर में फिर से बता दो एंट्री कहां से शुरू करोगे, इंटरेस्ट, इंस्टॉलमेंट, डेप्रिसिएशन, क्लोज, यानी यहां से आपको स्टार्ट करना है थ्री फोर फाइव सिक्स वाली। फिर थर्ड ईयर की जर्नल एंट्री वो भी यहीं से शुरू करना है, इंटरेस्ट, इंस्टॉलमेंट, डेप्रिसिएशन और क्लोज डेप्रिसिएशन वगैरह की। और एंट्रियां सेम रहेंगी बच्चों, एंट्री में कोई चेंजेस नहीं आएंगे। हाँ, मगर हर साल का अमाउंट अलग होगा और वो अमाउंट आपको हर साल का अमाउंट अलग अलग कहाँ से मिलेगा, ये वर्किंग नोट्स है ना, क्योंकि ये तो पहले साल का, फिर इसके नीचे सेकंड ईयर की वर्किंग नोट, फिर थर्ड ईयर की पूरी वर्किंग नोट बताई थी मैंने आपको तीन साल की, तो उस हिसाब से फिर अमाउंट डालना है आपको। तो चैप्टर, अ, दे, अ, देखा जाएगा तो बहुत सिंपल चैप्टर है, बेसिक चीज है, तीन चीज याद रखें, calculation of interest and instalment, फिर कैलकुलेशन ऑफ डेप्रीशिएशन और जनरल एंट्री बाय हेड कर ले। और बेसिकली आपको परचेसर की बुक में ही एंट्री पूछती है, तो पूरी एंट्री याद कर ले। अगर आपने एक याद कर लिया तो वेंडर ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा। आप देखेंगे सबको अपोजिट किया है यहाँ पे, ठीक है। तो उस तरह से याद करने की कोशिश करें। क्वेश्चन बाय हार्ट भी कैसे करेंगे आप, वर्किंग नोट के हिसाब से, तो जल्दी बाय हार्ट हो जाएगा आपको जनरल एंट्री। फिर आपको क्वेश्चन जब करेंगे एक्चुअल सम में तो कभी जनरल पूछता है, कभी लेजर पूछता है, नहीं और जो है वो सम के हिसाब से करेंगे। मगर आपको वर्किंग नोट आता है तो आप बाकी सब कर सकते हैं। तो पूरा वीडियो अच्छे से देखें बच्चों, पूरा समझें, जनरल एंट्री समझें, वर्किंग नोट समझें, और फिर इंशाल्लाह हम अब इसका जो सोल्यूशन पार्ट है, क्वेश्चन आंसर, इसका नेक्स्ट वीडियो में बनाएंगे। होप सो यहाँ तक कोई डाउट ना हो। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो जल्दी बनाएंगे। Thank you, thank you for watching the video, God bless you.